नमस्कार, मैं अमन और आप देख रहे हैं News4Nation. राजद में एक बड़ी घमासान के बाद अब बहुत बड़ा महत्वपूर्ण बैठक बुलाया गया और ये बैठक जो है पूर्व मंत्री जो राजवल्लभ प्रसाद यादव है उनके भतीजा अशोक यादव ने बुलाया। ये बैठक का निर्णय सिर्फ एक ही है, एमएलसी चुनाव। अब तो तस्वीर पहले हम दिखाएंगे, देखिए कितने लोग जो है जिला के तमाम लोग आना आने का लोगों का सिलसिला जारी है। आज जिला परिषद के एक महत्वपूर्ण बैठक भी है, कुछ लोग बैठक में भी गए हैं और तमाम लोगों का आने का सिलसिला जारी है। और राजद के जो वरिष्ठ नेता है वो लोग भी इधर बैठे हैं, जो काफ़ी दिनों से राजद का जो राजद में रहे, 30 से 35 साल से राजद को नवादा में मुकाम पहुंचा है और तमाम लोग यहां पर बैठे हैं। ये पूरी बैठक का देख रेख सिर्फ भतीजा जो है अशोक यादव कर रहे हैं, क्योंकि एमएलसी के उम्मीदवार के रेस में थे और इन्हें टिकट राजद ने नहीं दिए, जिसके बाद जो है जो राजद के सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव वह Tejashwi Yadav के खिलाफ मानिए, क्योंकि उन लोगों के खिलाफ है ये लोग, क्योंकि राजद को अपमान करने का नवादा में कोशिश किया गया। तो पह-, सबसे पहले हम अशोक जी से जानेंगे आज ये महत्वपूर्ण बैठक का क्या निर्णय लिया जाएगा आप लोग को।
जो जनता का निर्णय होगा वही निर्णय हम लोग भी करेंगे। शायद आप लोग जनता को देख के निर्णय समझ ही गए होंगे कि उनका रुझान क्या है और उनके निर्णय के साथ सदियों से हम लोग खड़ा हैं, आज भी खड़ा रहेंगे।
सवाल है तो जिस तरह से आप लोग तो एक अपमानित सह रहे हैं और कैसा आज कहिएगा, आज जनता के सामने क्या बात रखिएगा ते-, जो Tejashwi Yadav ने किए है, आपके साथ सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने किए हैं,
उसका जवाब चुनाव में मिल जाएगा। हम लोग का मुख्य मुद्दा जो है, सलमान रागिब जो 18 साल से एमएलसी बने हुए हैं, वो जो विकास उनको करना चाहिए उस विकास वो कर नहीं पाए और स-, जितना 18 साल का फंड है वो सारा बेचने का काम किए और उनका, उनका कारनामा किसी से छिपा हुआ नहीं है। और उन्होंने जिला में उन, उनके द्वारा एवं उनके सहयोगी कौशल यादव के द्वारा जो डर और भय का राजनीति जो जिला में चलाया जा रहा है उसको समाप्त करने के लिए हम लोग लोगों को भावना को जो दबाया कुचलाया जा रहा है उसको जिंदा करने के लिए हम लोग आए हैं।
तो देखिए जो भावना है उनको जिंदा करने कहीं ना कहीं राजद से नाराज है, लेकिन जानेंगे आप लोगों ने राजद को बहुत मजबूती से पहुंचा है, आज आप लोग सम्मान के साथ नहीं है।
हम राष्ट्रीय जनता दल के कार्यकर्ता हैं, बहुत दिनों से पुराने भी हैं और कई लोगों का जो प्रदेश में निर्णय लिया गया है Tejashwi Yadav का, उस उम्मीदवार को मानने के लिए हम लोग नहीं तैयार हैं, क्योंकि राजद के कैंडिडेट वो हैं ही नहीं, राजद में कभी काम किए ही नहीं। इसलिए हमारे जितने भी प्रतिनिधि हैं किसी को ये बर्दाश्त नहीं होगा। हर हालत में हम अशोक यादव को प्रत्याशी बनाने का काम करेंगे और प्रदेश भेजने का काम करेंगे।
इस महत्वपूर्ण बैठक में आए है, क्या निर्णय होंगे, क्या आप यहाँ की कमान संभालते राजवल्लभ प्रसाद यादव, उनके लिए क्या सोचते आज आप लोग?
हम राजवल्लभ जी को हर हालत में पूरे जनता मिलकर लावेंगे। उनको गलत ढंग से फंसाया गया है, वो बर्दाश्त हम लोग नहीं किए और आज तक हम लोग टिकट नहीं है, ये अथी प्रदेश से दिया गया है, उसको हम लोग बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे।
देखिए जनता भी जानने की कोशिश कर रहे थे यह टिकट कहाँ से मिली है, कैसे मिली है और कैसे मिले हैं श्रवण कुशवाहा से। श्रवण कुशवाहा को दे-, जैसे ही टिकट मिलता है राजद में एक घमासान मच-, मचता है और जिला परिषद भी वो दूर हो जाते, तमाम जिला परिषद भी नाराज है। कैसे आप लोग देख रहे हैं, आप लोग काफ़ी करीब रहे हैं, आज क्या स्थिति हो गई है राजद की?
आज हम लोग सही राजद को चुन रहे हैं। जानबूझ के प्रदेश के हमारे तेजस्वी जी और Lalu Yadavm ने सौंपने के काम करते हैं, जो आज तक कभी पार्टी के सदस्यता भी नहीं ग्रहण किया है और उसको बना दिए हैं एमएलसी के उम्मीदवार। इसलिए मैं काफ़ी विरोध करता हूं और हम लोग अशोक यादव को समर्थन में यहाँ से विधान परिषद जिताने का काम करेंगे और वहाँ प्रदेश में मजबूत करेंगे हाथों को।
आज इस बैठक में किस लोग, क्या जनप्रतिनिधि भी है, कार्यकर्ता भी है, कौन कौन लोग आए इसमें?
सारे मुखिया हमारे जिला के हैं, सारे वार्ड सदस्य हैं, पंचायत समिति हैं और हमारे मुख्य मुख्य RJD के जो लोग हैं वो हैं हमारे साथ।
तो क्या RJD कार्यालय पूरी सन्नाटा है, तो क्या कार्यालय भी जाइएगा आप लोग?
अभी हम लोग जीत के ही कर्जा ले जाएंगे।
तो देखिए एक बड़ी बात है, काफ सौर कह दिए तो जब हम लोग जीतेंगे तभी कार्यालय जाएंगे और जीत को लेकर ये महत्वपूर्ण बैठक किया गया। देखिए तमाम लोग जो है वो आए हैं और यहाँ पर एक जो कार्यकर्ता सम्मेलन मानिए, कार्यकर्ता सम्मेलन है, जनप्रतिनिधि है, उन लोगों का एक सम्मेलन बुलाया गया और तमाम लोग यहाँ पर आए हैं और यहाँ पर जो है लगातार जो है ये महत्वपूर्ण बैठक बुलाया गया। आपको बता दें ये क्या है पूरे मामला, ये मामला भी आप जानिए। मामला यह है तो लालू प्रसाद जो है सुप्रीमो राजद थे, उन्होंने नवादा के उम्मीदवार श्रवण कुशवाहा को चुना और bihar में पहला कुशवाहा जो श्रवण कुशवाहा को उन्होंने टिकट दिए और टिकट मिलने के बाद नवादा में जो राजद के जो नेता है, जो लगातार राजद के साथ थे, वो लोग नाराज हो गए। नाराज होने के सबसे पहले जो नवादा के जिला अध्यक्ष महेंद्र यादव, उन्होंने सबसे पहले त्यागपत्र जारी किया और जैसे ही उनकी त्यागपत्र आती है तो सोशल मीडिया पे जो लगातार जो Lalu Yadavm Tejashwi Yadav के प्रति लोग भड़ास निकालना शुरू कर देते हैं नवादा में और नवादा के जो राजद के जो नेता है वो काफ़ी नाराज हो जाते हैं। अब निर्णय आज यही लिया जाएगा तो जो पूर्व मंत्री है राजवल्लभ प्रसाद यादव, राजवल्लभ प्रसाद यादव के जो भतीजा है अशोक यादव को एमएलसी का उम्मीदवार बनाएंगे और निर्दलीय चुनाव के मैदान में उतारेंगे और जीत का भी धावा ठोक रहे थे, जीतेंगे तभी पार्टी कार्यालय जाएंगे और नहीं जीतने के बाद राजद की क्या हाल होगी ये आप समझ सकते हैं। आज राजद पूरी तरह नवादा में टूट चुकी है, कहीं पर भी राजद के जो कार्यकर्ता है वो कार्यकर्ता मजबूती के अड़े है, लेकिन राजद टूट टूट गई है पूरी तरह नवादा में। नवादा से News4Nation के लिए अमन की रिपोर्ट।